पॉपुलेशन और ऑर्गेनिज्म से 2023 का जो क्वेश्चन है उसको देखते हैं। लिस्ट दिया हुआ है, एक लिस्ट वन में यहाँ पे इंटरेक्शन है, लिस्ट टू में स्पीशीज़ ए और स्पीशीज़ बी के बारे में जो इंटरेक्शन हो रहा है वो दिया गया है कि पॉजिटिव हो रहा है या न्यूट्रल हो रहा है, मतलब ना ही फ़ायदा ना ही नुकसान, या नेगेटिव सिचुएशन है कि एक स्पीशीज़ ए को फ़ायदा हो रहा है और बी को ना ही फ़ायदा ना ही नुकसान। तो पहला इंटरेक्शन म्यूटलिज्म है। तो म्यूटलिज्म में आपको पता है कि दोनों ही स्पीशीज़ को जो एक दूसरे के साथ इंटरेक्ट कर रही हैं दोनों को ही बेनिफिट मिलता है। जैसे लाइकेन है एग्जाम्पल इसका, माइकोराइजा है, प्लांट पॉलिनेटर्स हैं, राइजोबियम और लेग्यूम प्लांट का इंटरेक्शन है। तो ए का मेरे ख्याल से कौन सा फोर्थ वाला सही होगा। इसके अलावा सीधे नीचे देखिए पैरासीटिज्म। पैरासीटिज्म में पैरासाइट को तो फ़ायदा होता है लेकिन जो उसका होस्ट ऑर्गेनिज्म होता है उसको नुकसान होता है। तो डी का सही आंसर हो जाएगा थर्ड वाला, पॉजिटिव और निगेटिव। मैं सीधे आंसर बता देता हूँ। तो 47 का डी वाला आंसर जो है वो सही लग रहा है, ठीक है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर 48। और ऊपर करूँ तो साफ आ जाएगा। क्या दिया हुआ है, given below are the two statements. अब दोनों स्टेटमेंट्स देखते हैं। पहला दिया, Gause competitive exclusion principle states that two closely related species competing for the same resources cannot coexist indefinitely and competitively inferior one will be eliminated eventually. ठीक है, तो गॉस ने ये कहा था कि दो स्पीशीज़ जो आपस में कॉम्पिटिट कर रही हैं सेम रिसोर्स के लिए, झगड़ा कर रही हैं, ठीक है, कॉम्पिटिट कर रही हैं, वहाँ पर ये कंपटीशन जो हो रहा है वो दोनों ही स्पीशीज़ को एग्जिस्ट इनडेफिनेटली नहीं करेंगे, हमेशा के लिए नहीं करेंगी। जो इन्फीरियर स्पीशीज़ होगी वो अल्टीमेटली क्या हो जाएगी, वहाँ से ख़त्म हो जाएगी, एलिमिनेट हो जाएगी। स्टेटमेंट टू क्या है, in general carnivores are more adversely affected by competing competition than herbivores. तो कार्निवोर्स जो होते हैं वो ज़्यादा अफेक्टेड होते हैं as compare to the herbivores. अब इन दोनों स्टेटमेंट को ध्यान में रखते हुए कौन सा यहाँ पे ऑप्शन सही है? Statement one is correct but statement two is false. ठीक है, तो सीधा आंसर स्टेटमेंट ए, ठीक है, करेक्ट है, लेकिन दूसरा स्टेटमेंट क्या है यहाँ पर गलत है कि अब जो दूसरा in general carnivores are more adversely affected by competition than herbivores, ऐसा कुछ है नहीं। कार्निवोर्स ज़्यादा करेंगे क्योंकि उनके पास अपॉर्चुनिटी बहुत कम है फूड की, कंपटीशन बहुत ज़्यादा उनके साथ हो जाता है जो कार्निवोर्स होते हैं। अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। 48 के बाद कौन सा है, 49 काफ़ी बड़ा है।
चलिए फिर भी देखते हैं। यहाँ पे लिस्टिंग दी हुई है, मैच कराना है। फिर से वही है, logistic growth, exponential growth, expanding age pyramid, stable age pyramid. अब लॉजिस्टिक या एक्सपोनेंशियल ग्रोथ, पहला एक्सपोनेंशियल ग्रोथ जो होती है जे शेप्ड ग्रोथ का जिसमें मिलता है उसको देखते हैं। Limited resource, unlimited resources availability, तभी एक्सपोनेंशियल ग्रोथ चलेगा, एकदम इस तरह से भागेगा ऊपर। Logistic S shaped growth curve होगा जो कि लिमिटेड रिसोर्स अवेलेबल कंडीशन होगा। एक्सपेंडिंग एज पिरामिड क्या होगा, the percent percent individual growth of the pre reproductive age largest followed by the reproductive and post reproductive age group. और लास्ट क्या था, the percent individuals of pre reproductive and reproductive age group are same. Option पे आते हैं हम लोग सीधे। क्वेश्चन नंबर कौन सा है, फोर्टी नाइन है। ऑप्शन क्या दिया हुआ है, ऑप्शन है ए का सेकंड, बी का फोर्थ, सी का फर्स्ट और डी का थर्ड। और उसी तरह से ए का सेकंड है। मैं सीधे आंसर बता देता हूँ आप लोगों को, ज़्यादा परेशान नहीं होना है। फोर्टी नाइन का सी वाला आंसर सही होगा। ए का सेकंड होगा, बी का फर्स्ट, सी का थर्ड और डी का फोर्थ होगा। तो ये ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री का तीसरा क्वेश्चन था इस चैप्टर से। चौथा क्वेश्चन आते हैं, चार क्वेश्चन पूछेंगे भाई साहब। फिर से इंटरेक्टिंग स्पीशीज़ है, इधर कंपटीशन दिया हुआ है। देखिए हो सकता है इस सेट में ना, एक ही सेट में सारे क्वेश्चन ना हो, अलग अलग सेट में क्वेश्चन आ सकते हैं, ऐसा ही पॉसिबल है, तो ध्यान रखिए। Leopard and lion in a forest grassland, cuckoo laying in a crow nest, तो ब्रूड पैरासिटिज्म का है सीधा सा। Fungi and root of higher plant mutualism का है। Cattle egret and cattle in field commensalism का है। तो ए का फर्स्ट होगा, बी का सेकंड होगा, सी का थर्ड होगा और डी का फोर होगा। Choose the correct answer from the option given below. चारों तो सही मैच कर रहा है यार, इसमें क्या करना है। तो ए का फर्स्ट, बी का सेकंड, सी का थर्ड, डी का फोर्थ, तो सी आंसर सही होगा। ठीक है, सी वाला आंसर बेटा यहाँ पर सही हो जाएगा।